दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से suno kahani horror के एक नए एपिसोड में। मेरा नाम है viren और आज मैं आपको Sherlock Holmes की एक बेहद ही दिलचस्प कहानी सुनाने वाला हूं। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए कहानी शुरू करते हैं। Sherlock Holmes को औरतों से कभी कोई मोह नहीं था, मगर एक औरत उसकी जिंदगी में आई जिससे उसने कभी प्यार नहीं किया, क्योंकि उसने कभी किसी औरत से प्यार किया ही नहीं था। मगर ये औरत उससे ऐसे मिली कि उसके बाद शेरलॉक उसे कभी भुला नहीं पाया। उसका नाम था आयरीन एडलर। मार्च महीने की एक रात मैं अपने पुराने दोस्त Sherlock Holmes से मिलने बेकर स्ट्रीट उसके घर गया। उस वक्त तक मेरी शादी हो चुकी थी, इसलिए मैं अपनी पत्नी के साथ एक दूसरे घर में रहता था और काफी समय से मैंने शेरलॉक को देखा नहीं था। मैं उसके दरवाजे पर पहुंचा तो अंदर से आवाज आई, अंदर आ जाओ वॉटसन। शेरलॉक ने मुझसे कहा, आओ बैठो, मुझे खुशी हुई कि तुम आए, मेरे पास तुम्हें दिखाने के लिए कुछ है। शेरलॉक ने मुझे एक खत दिखाया और कहा, क्या लगता है वॉटसन, ये क्या है? ये कल ही मेरे पास आया है। उस खत में ना कोई नाम था, ना तारीख, ना ही कोई पता लिखा था। बस एक संदेश लिखा हुआ था। वो संदेश था, आज रात तुमसे मिलने कोई आएगा, किसी खास विषय में बात करने। तुमने कई लोगों की मदद की है, हमें आशा है कि तुम हमारी भी मदद करोगे। आज शाम सात बजकर पैंतालीस मिनट में तुम अपने घर पर ही रहना। ये कागज, इस कागज पर गौर करो वॉटसन, क्या लगता है इसे देखकर? शेरलॉक ने मुझसे पूछा। मैंने शेरलॉक की तरह उस कागज को बारीकी से देखने की कोशिश की और कहा, यह एक ऊंचे दर्जे का महंगा कागज है, तो जिसने इसे भेजा है वो एक अमीर व्यक्ति होगा, और ये कागज थोड़ा अलग किस्म का है, मैंने आज तक इस किस्म का कागज नहीं देखा। शेरलॉक बोला, हाँ, क्योंकि ये यहां इंग्लैंड का नहीं है। इसे जरा रोशनी में देखो, तुम देख सकोगे कि यह बोहेमिया का बना हुआ पेपर है और किसी जर्मन व्यक्ति ने यह संदेश लिखा है। तभी उसके घर के बाहर एक टांगा आकर रुका। शेरलॉक और मैं उस टांगे के रुकने की आवाज को सुन सकते थे। शेरलॉक बोला, सात बजकर पैंतालीस मिनट हो चुके हैं और देखो वो एकदम सटीक समय में यहां पहुंचा है। इसका मतलब वो काफी डिसिप्लिन्ड है। मैंने शेरलॉक से कहा, शेरलॉक, अगर तुम दोनों कोई जरूरी बात करने वाले हो तो क्या मैं चला जाऊं?
नहीं नहीं, तुम अभी यहीं रुको वॉटसन, मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत होगी, शेरलॉक ने मुझे रुकने का इशारा करते हुए कहा। तभी दरवाजे पर एक दस्तक हुई। अंदर आ जाओ, शेरलॉक ने दरवाजे की तरफ मुंह करते हुए कहा। दरवाजा खोलकर एक लंबा और तगड़ा व्यक्ति कमरे में आया। उसने काफी शानदार और महंगे कपड़े पहने हुए थे और चेहरे में एक मुखौटा लगाया हुआ था। मुखौटे के पीछे से उस व्यक्ति ने कहा, मेरा नाम काउंट वन क्रम है। आप मुझे काउंट बुला सकते हैं। मैं बोहेमिया से आया हूं। मुझे आपसे एक जरूरी बात करनी है, पर मैं वो बात आपको बताऊं उससे पहले आपको मुझसे वादा करना होगा कि आप वो बात राज ही रखेंगे। हम वादा करते हैं मिस्टर काउंट, आपका राज राज ही रहेगा, शेरलॉक और मैंने एक साथ कहा। फिर काउंट ने बोलना चालू किया। एक बेहद ही खास व्यक्ति जो शाही घराने से ताल्लुक रखते हैं, उन्होंने मुझे आपसे मदद मांगने के लिए भेजा है। मैंने ये मुखौटा इसलिए पहना है क्योंकि किसी को नहीं पता चलना चाहिए कि वो व्यक्ति कौन है जिसने मुझे यहां भेजा है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि यह विषय कितना महत्वपूर्ण है। अगर आप मदद नहीं कर सके तो यूरोप में रहने वाले एक बेहद ही ऊंचे घराने के परिवार के लिए मुश्किलें बढ़ जाएंगी और एक बहुत बड़ा कांड हो जाएगा। मैं बात कर रहा हूं ओमस्टीन घराने की, बोहेमिया के राजा विल्हेम ओमस्टीन। शेरलॉक ने मुस्कुराते हुए कहा, मैं जानता हूं महाराज। ऐसा बोलकर शेरलॉक ने तुरंत सिगरेट का एक कश लिया। यह सुनकर कुर्सी में बैठे मिस्टर काउंट एकदम से उछल पड़े। क्या तुम्हें कैसे मालूम पड़ा कि मैं कौन हूं? फिर मिस्टर काउंट ने अपना मुखौटा उतार फेंका और बोले, तुम सही हो, मैं क्यों अपना मुंह छुपा रहा हूं? मैं एक राजा हूं, मुझे किसका डर? मैं ही हूं विल्हेम ओमस्टीन, बोहेमिया का राजा। मुझे ही खुद आकर तुम्हें अपनी कहानी बतानी थी क्योंकि मैं किसी और पर भरोसा नहीं कर सकता था। ये राज राज ही रहना चाहिए, समझे तुम? हाँ जी, बिल्कुल समझ गया। अब आप पूरी बात बताएं। इतना बोलकर शेरलॉक ने अपनी कुर्सी पर अपनी पीठ टिकाई और आंखें मूंद कर विल्हेम ओमस्टीन की बात सुनने लगा। विल्हेम ओमस्टीन ने बोलना शुरू किया। पांच साल पहले मैं एक औरत से मिला जिसका नाम आयरीन एडलर था। हम तभी Sherlock Holmes बोला, आयरीन एडलर जिसका जन्म 1850 में हुआ था। आयरीन एक सिंगर है, लंदन में रहती है, बहुत खूबसूरत है। आप दोनों के बीच का रिश्ता यह था कि कुछ समय के लिए आप उसको चाहने लगे थे और फिर आपने उससे रिश्ता खत्म कर दिया। लेकिन शायद जब आप दोनों रिश्ते में थे तब आपने उसे कई सारे खत लिखे थे और अब आप वो सारे खत वापस चाहते हैं। मैंने सही कहा ना? शेरलॉक ने अपनी बात खत्म की। हाँ, एकदम सही, राजा विल्हेम बोले।
क्या आपने उससे शादी रचाई थी? शेरलॉक ने पूछा। नहीं, बिल्कुल नहीं, राजा विल्हेम ने जवाब दिया। शेरलॉक बोला, अगर वो औरत आपसे उन खतों के बदले पैसों की मांग कर रही है तो आप कह सकते हैं कि वो खत आपने नहीं लिखे। राजा विल्हेम बोले, पर मिस्टर होम्स, आयरीन एडलर के पास सिर्फ मेरे खत ही नहीं, मेरी एक तस्वीर भी है। शेरलॉक बोला, तो आप कह सकते हैं कि वो तस्वीर आपने उसे नहीं दी। विल्हेम बोला, उस तस्वीर में हम दोनों साथ में हैं। हे भगवान, ये तो आपसे बड़ी गलती हो गई महाराज, शेरलॉक बोला। राजा विल्हेम ने कहा, हां जानता हूं, तब उसके प्यार में मैं पागल था। शेरलॉक ने कहा, आपको वो तस्वीर उससे लेनी होगी महाराज, क्या आप उसे उसके घर से चुरा नहीं सकते? राजा विल्हेम बोले, मैंने पांच बार कोशिश की थी और अपने आदमी वहां भेजे थे, मगर मेरे आदमियों को वहां कुछ नहीं मिला। शेरलॉक हंसा और बोला, यह तो बड़ी दिलचस्प बात है महाराज, आखिर आयरीन एडलर उस तस्वीर के साथ करना क्या चाहती है? राजा विल्हेम बोले, जल्द ही मैं स्कैंडिनेविया के राजा की बेटी क्लॉटिल्ड लॉथमैन से शादी करने वाला हूं। तुम जानते ही होगे क्लॉटिल्ड लॉथमैन और मैं ऊंचे राजघराने से हैं। अगर क्लॉटिल्ड को पता चलेगा कि मेरे ताल्लुकात एक छोटे तबके की गायिका से थे तो मुझसे शादी नहीं करेगी। तुम आयरीन को नहीं जानते हो शेरलॉक, वो एक खूबसूरत औरत है, मगर किसी आदमी की तरह सख्त भी है। जब मैंने उससे रिश्ता खत्म किया था तब वो बहुत गुस्सा हुई थी। वो कभी नहीं चाहेगी कि मैं किसी और औरत से शादी करूं। मैं जानता हूं वो उस तस्वीर को मेरी मंगेतर को भेज देगी और फिर एक बहुत बड़ा कांड हो जाएगा। हमें वो तस्वीर किसी भी हालत में चाहिए, इससे पहले कि आयरीन एडलर उस तस्वीर को मेरे ससुराल भेजे। शेरलॉक बोला, आप फिक्र ना करें महाराज, हम उसे ढूंढ लेंगे। शेरलॉक आगे बोला, आप यहीं लंदन में रुके हैं, चलिए जैसा भी होगा मैं आपको खत लिख के बताऊंगा कि क्या हुआ और पैसे। शेरलॉक अभी इतना ही बोल पाया था कि विल्हेम ने एक पैसों से भरा हुआ बैग शेरलॉक के सामने मेज पर रख दिया और बोले, मुझे वो तस्वीर किसी भी कीमत में चाहिए शेरलॉक। इस बैग में एक हजार पाउंड है, अगर तुम्हें और चाहिए तो बता देना। शेरलॉक बोला, महाराज अभी आप आयरीन एडलर के घर का पता दे दीजिए। राजा विल्हेम ने आयरीन के घर का पता बताया, Briony Lodge, Serpentine Avenue, Saint John's Wood, London. Good night महाराज, शेरलॉक बोला, जल्द ही मैं आपको खुशखबरी दूंगा। राजा विल्हेम वहां से चले गए और शेरलॉक मेरी तरफ घूमकर मुझसे बोला, गुड नाइट वॉटसन, अब तुम जाओ और कल दोपहर बाद तीन बजे यहां आना।
उस रात मैं शेरलॉक के घर से चला आया और अगले दिन जब मैं शेरलॉक के घर पहुंचा तो शेरलॉक घर पर नहीं था, तो मैं उसके कमरे में उसका इंतजार करने लगा। चार बजे करीब दरवाजा खुला और एक अजीब पुराने कपड़े पहने नौकर अंदर आया। जब मैंने उसे ध्यान से देखा तो पाया कि वो मेरा दोस्त शेरलॉक ही था। मैंने कहा, शेरलॉक कहां थे तुम अब तक? शेरलॉक बोला, आज का दिन बड़ा ही दिलचस्प था वॉटसन। शेरलॉक ने एक मुस्कान के साथ जवाब दिया, मैं आज मिस आयरीन एडलर के घर के बाहर था। घर में काम करने वाले नौकर अक्सर बात करने में खुशी महसूस करते हैं क्योंकि उनसे कम ही लोग बात करते हैं ना। तो उसी नौकर से मुझे मिस आयरीन के बारे में बहुत कुछ मालूम चला, खासकर उस खूबसूरत नौजवान के बारे में जो मिस आयरीन एडलर का दोस्त भी है और एक लॉयर भी। उसका नाम है गॉडफ्रे नॉर्टन। वो अक्सर आयरीन एडलर से मिलने उसके घर आता रहता है। अब अगर गॉडफ्रे नॉर्टन उसका लॉयर है तो शायद उसने अब तक उसको वो तस्वीर दे दी होगी, पर अगर आयरीन एडलर उस आदमी से प्यार करती है तो वो तस्वीर उसे नहीं देगी। ये तो सच में दिलचस्प बात है शेरलॉक, मैंने कहा। आगे सुनो वॉटसन, शेरलॉक बोला, जब मैं वहां था तब गॉडफ्रे नॉर्टन अचानक से वहां आ धमका। मैंने उन दोनों को खिड़की से झांक के देखा था। थोड़ी देर बाद में वो आयरीन एडलर के घर से बाहर निकला और तुरंत एक टैक्सी में घुसा और टैक्सी वाले पर चीखा, जल्दी सेंट मोनिका चर्च चलो। दो मिनट के बाद मिस आयरीन एडलर भी भागते हुए घर से बाहर निकली और एक टैक्सी रुकवा कर वो टैक्सी में बैठी और टैक्सी ड्राइवर से कहा, सेंट मोनिका चर्च जल्दी। सेंट मोनिका चर्च में क्या था ये जानने के लिए मुझे वहां जाना था, इसलिए मैंने भी तुरंत एक टैक्सी रुकवाई और टैक्सी ड्राइवर से कहा, जल्दी सेंट मोनिका चर्च चलो। थोड़ी देर में मैं सेंट मोनिका चर्च पहुंचा। जैसे ही मैं चर्च के अंदर घुसा तो गॉडफ्रे नॉर्टन ने मुझे देख लिया और बोला, भगवान का शुक्र है कि तुम आ गए, जल्दी यहां आओ। मैंने कहा, क्यों? तो गॉडफ्रे नॉर्टन बोला, आओ यार, हमें एक आदमी की जरूरत है। और फिर मैंने गॉडफ्रे नॉर्टन की मदद की आयरीन एडलर से शादी करने के लिए। उन्हें शादी के लिए एक गवाह की जरूरत थी और सड़क से उठाकर किसी भी नौकरी ढूंढ रहे आदमी को थोड़े से पैसों के बदले गवाह बना लेना कौन सी बड़ी बात थी। शेरलॉक ने अपनी बात खत्म की तो मैंने शेरलॉक से कहा, तो अब आयरीन एडलर ने गॉडफ्रे नॉर्टन से शादी कर ली है, तो अब हम करने क्या वाले हैं शेरलॉक? हाँ वॉटसन, मेरे अजीज दोस्त, मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत है। क्या तुम बिना कोई सवाल पूछे मेरा काम करोगे? शेरलॉक ने मुझसे कहा। तो मैंने जवाब दिया, हाँ बिल्कुल, अगर तुम्हें लगता है कि यह जरूरी है तो मैं जरूर करूंगा।
ओके वॉटसन, थोड़ी देर बाद हम दोनों ब्राउनी लॉज जाएंगे। आयरीन एडलर और गॉडफ्रे नॉर्टन शाम सात बजे तक घर पहुंचेंगे। आयरीन एडलर मुझे घर के अंदर लेकर जाएगी। तब तुम बाहर इंतजार करना, बैठक के पास वाली खिड़की के पास। जब खिड़की खुलेगी तो तुम मुझे बाहर से अंदर देखना। हाथ उठाकर मैं ये चीज कमरे के अंदर फेंकूंगा। इतना कहकर शर्लॉक ने अपनी जेब से एक चीज बाहर निकाल के मुझे दिखाई। मैंने पूछा, ये क्या है शर्लॉक? शर्लॉक बोला, ये एक स्मोक स्टिक है। जैसे ही मैं ये कमरे में फेंकूंगा पूरा कमरा धुएं से भर जाएगा। तब तुम सड़क के आखिरी छोर पर मेरा इंतजार करना। मैंने कहा, ठीक है। उस शाम शर्लॉक ने फिर से एक दूसरे ही कपड़े पहने और एक बड़ी सी काली हैट भी। पर सिर्फ कपड़े ही नहीं, उसने अपना चेहरा, अपने बाल भी काफी हद तक बदल लिए थे। वो अब एक अलग ही आदमी बन गया था। उसे पहचान पाना मुश्किल था। शर्लॉक हमेशा से ही भेस बदलने में माहिर था। उसके बाद शर्लॉक और मैं सर्पेंटाइन एवेन्यू पहुंचे। एक घर के बाहर कई सारे लोग खड़े हंस रहे थे, बातें कर रहे थे और सिगरेट पी रहे थे। शर्लॉक और मैं भी उस घर के सामने बस टहलते रहे। शर्लॉक बोला, आयरीन कभी नहीं चाहेगी कि उसका नया पति वो तस्वीर देखे जिसमें वो किसी और मर्द के साथ है। मैंने पूछा, तो शर्लॉक वो तस्वीर है कहां? क्या उसने वो बैंक के लॉकर में रखी है? नहीं, शर्लॉक बोला, औरतें जरूरी चीजों को अपने पास रखती हैं। मुझे पूरा यकीन है कि वो तस्वीर इसी घर में है। मैंने कहा, पर शर्लॉक, राजा के आदमियों ने तो इसके घर की तलाशी ली थी, उन्हें तो कुछ नहीं मिला। शर्लॉक बोला, हाँ, वो इसलिए क्योंकि उन्हें नहीं पता था कि वो तस्वीर आखिर है कहां। मैंने शर्लॉक से कहा, पर तुम उसे ढूंढोगे कैसे? शर्लॉक बोला, मैं उसे नहीं ढूंढूंगा, बल्कि खुद वो ही मुझे वो तस्वीर दिखाएगी। उसे दिखाना ही पड़ेगा। तभी वहां एक टैक्सी आकर रुकी। घर के सामने खड़ा एक आदमी टैक्सी का दरवाजा खोलने के लिए टैक्सी की तरफ दौड़ा। तभी एक दूसरे आदमी ने उसे धक्का दिया और खुद दरवाजा खोलने लगा। अब कुछ और आदमी भी धक्का मुक्की करने लगे, शोर मचाने लगे और देखते ही देखते वहां पर झगड़ा शुरू हो गया। आयरीन एडलर, जो शादी के बाद आयरीन नॉर्टन हो चुकी थी, वो टैक्सी से उतरी और उस भीड़ में फंसकर रह गई। तब शर्लॉक दौड़कर आयरीन के पास उसकी मदद करने के लिए गया और उसे उस भीड़ और धक्का मुक्की से बचाने की कोशिश करने लगा। तभी अचानक शर्लॉक लड़खड़ाया और जमीन में गिर गया और उसके मुंह में चोट लगी और खून बहने लगा। आयरीन नॉर्टन शर्लॉक को छोड़कर अपने घर के दरवाजे की तरफ भागी। उसने पलटकर पीछे शर्लॉक की तरफ देखा और अपने पास खड़े लोगों से बोली, कितना भला आदमी है, उसने मेरी मदद की। क्या उसे बहुत चोट लगी है? वो मर गया है, कुछ लोग बोले। नहीं नहीं, उसे सिर्फ चोट लगी है, कुछ और लोग बोले। आयरीन नॉर्टन बोली, जाओ उसे घर के अंदर ले आओ और बैठक वाले कमरे में बिठाओ, मैं उसका फर्स्ट एड कर देती हूं।
कुछ लोग घायल शेरलॉक को घर के अंदर लेकर गए। मैं घर के बाहर बैठक वाले कमरे की खिड़की के पास खड़ा था और अंदर देख रहा था। मैंने देखा आयरीन नॉर्टन सच में एक बेहद खूबसूरत औरत थी। तभी शेरलॉक ने हाथ ऊपर उठाया और एक स्मोक स्टिक कमरे में फेंकी। तुरंत बाहर सड़क में खड़े सभी लोग दौड़कर घर के अंदर घुसे और जोर जोर से चिल्लाने लगे, आग आग! वो घर सफेद धुएं से भर गया। मैं घर के बाहर सड़क के आखिरी छोर पर शेरलॉक के कहे अनुसार उसका इंतजार करने लगा। करीब दस मिनट बाद शेरलॉक आया और मुझसे मिला और बोला, बहुत बढ़िया वॉटसन। मैंने उत्सुकता से पूछा, क्या तुम्हें वो तस्वीर मिल गई शेरलॉक? शेरलॉक बोला, नहीं, पर मुझे पता चल गया है कि वो तस्वीर रखी कहाँ है। खुद आयरीन ने मुझे वो जगह दिखाई। मैंने पूछा, पर वो तुम्हें तस्वीर क्यों दिखाएगी? बहुत आसान है, शेरलॉक हंसते हुए बोला। तुमने सड़क में खड़े उन आदमियों को देखा था जो आपस में झगड़ रहे थे? उन्हें मैंने पैसे दिए थे वो नाटक करने के लिए। वो असली का झगड़ा नहीं था और मेरे चेहरे का खून भी असली नहीं था। जब घर में आग लगती है तब एक औरत सबसे पहले अपनी खास चीज के पास जाती है उसे बचाने के लिए, जैसे उसका बच्चा, उसके गहने और एक बेहद जरूरी तस्वीर। जब लोगों ने चीखना शुरू किया, आग आग आग, तब आयरीन भागी सीधा उस तस्वीर के पास जो अलमारी में रखी हुई थी, और वो अलमारी रखी हुई थी उसी बैठक वाले कमरे में जहां मैं बैठा हुआ था। मैंने वो तस्वीर देखी पर मैं उसे ले नहीं पाया। अब कल हम उस घर में फिर से जाएंगे राजा विल्हेम के साथ। हम सुबह आयरीन के जागने से पहले ही वहां पहुंच जाएंगे। तब राजा विल्हेम उसकी अलमारी से खुद ही वो तस्वीर ले लेंगे। जब तक शेरलॉक बोल रहा था, हम दोनों पैदल पैदल बेकर स्ट्रीट उसके घर की तरफ जा रहे थे। जैसे ही हम बेकर स्ट्रीट शेरलॉक के घर के पास पहुंचे, उसी वक्त वहां से एक जवान लड़का गुजरा और बोला, good night mister Holmes. Sherlock मुझसे बोला, वॉटसन कौन हो सकता है वो? उसकी आवाज मुझे कुछ जानी पहचानी सी लग रही थी। अगली सुबह हम आयरीन नॉर्टन के घर पहुंचे। राजा विल्हेम हमारे साथ थे। तब आयरीन नॉर्टन के घर का दरवाजा एक बुजुर्ग औरत ने खोला, जो आयरीन एडलर के घर पर शायद काम करती थी। वो दरवाजा खोलकर मुस्कुराते हुए बोली, Sherlock Holmes. मेरे दोस्त ने कहा, हाँ। शेरलॉक काफी आश्चर्यचकित था। वो बूढ़ी नौकरानी बोली, मिसेस आयरीन नॉर्टन और उनके पति आज सुबह ही इंग्लैंड छोड़कर जा चुके हैं। वो अब यहां कभी वापस नहीं आएंगे। क्या? शेरलॉक झट से बोला। उसका चेहरा सफेद पड़ चुका था और वो गुस्से में भी था। मुझे भी काफी धक्का लगा ये सुनकर। राजा विल्हेम बोले, और उस तस्वीर का क्या हुआ?
हम सभी तुरंत उस घर के बैठक वाले कमरे में घुसे और तुरंत वो अलमारी खोली जिसमें तस्वीर रखी हुई थी। उस अलमारी को खोलते ही हमें उसमें एक तस्वीर मिली। वो तस्वीर वो नहीं थी जिसमें आयरीन और राजा विल्हम एक साथ थे, बल्कि वो एक दूसरी तस्वीर थी जिसमें आयरीन अकेली थी। उसमें एक पत्र भी रखा हुआ था जिसे हम तीनों ने एक साथ पढ़ा। My dear Sherlock Holmes, तुमने बहुत अच्छा काम किया। मुझे तो वो आग एकदम असली लगी थी और मुझे तुम एक अच्छे रहमदिल व्यक्ति लगे। पर जब मैंने अलमारी खोली तो सोचा कि मैं Sherlock Holmes के बारे में अच्छे से जानती हूँ, उसके घर का पता भी जानती हूँ और ये भी जानती थी कि राजा ने तुम्हें वो तस्वीर ढूंढने का काम सौंपा है। इसलिए मैंने तुरंत एक जवान लड़के का भेस बनाया और बेकर स्ट्रीट तक आपका पीछा किया, ये देखने के लिए आप सच में Sherlock Holmes हैं क्या। आपको याद होगा एक जवान लड़के ने आपको आपके घर के बाहर गुड नाइट कहा था, वो मैं ही थी। मेरे पति और मैंने ये देश छोड़ने का निश्चय किया। कृपया राजा विल्हम को ये बता देना कि मैं उनकी तस्वीर कभी किसी को नहीं दिखाऊंगी। मैं अपने पति से बेहद प्यार करती हूँ, वो भी मुझे उतना ही चाहते हैं और वो राजा विल्हम से ज्यादा अच्छे इंसान हैं। मैं यहाँ उनके लिए एक दूसरी तस्वीर छोड़े जा रही हूँ। अगर राजा चाहें तो वो इसे अपने पास रख सकते हैं। राजा विल्हम अफसोस के साथ बोले, क्या औरत है, मैंने उससे शादी क्यों नहीं की। एक बेहद ही होशियार औरत। मुझे माफ करें महाराज, आपका ये काम अधूरा रह गया। नहीं नहीं, राजा विल्हम बोले, उसने लिखा है कि वो वो तस्वीर किसी को नहीं दिखाएगी। मुझे उसकी जबान पर पूरा यकीन है। मुझे इससे ज्यादा और कुछ नहीं चाहिए। अब मेरे लिए कोई खतरे की बात नहीं। मैं कैसे तुम्हारा शुक्रिया करूं Sherlock Holmes? मैं बस एक ही चीज चाहता हूं महाराज। राजा विल्हम बोले, बेझिझक बताओ तुम्हें क्या चाहिए। ये तस्वीर, शेरलॉक बोला। राजा विल्हम ने आश्चर्य से शेरलॉक की तरफ देखा और कहा, आयरीन की तस्वीर? पर क्यों? और मेरा मतलब है, हाँ क्यों नहीं, तुम रख लो। उसके बाद यूरोप के उस बड़े शाही घराने में किसी भी प्रकार का कोई कांड नहीं हुआ और आयरीन एडलर की वो तस्वीर आज भी शेरलॉक के पास रखी है। एक बेहद खूबसूरत औरत जिसने शेरलॉक तक को चकमा दे दिया था। तो ये थी Sherlock Holmes की एक दिलचस्प कहानी। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी तो उसको लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। मेरे चैनल में इसी तरह की कई और दिलचस्प कहानियां हैं, उन्हें भी जरूर सुनें। मेरे चैनल से जुड़े रहें। मुझे और इस कहानी को यहाँ तक सुनने के लिए आपका धन्यवाद।